विपक्ष में अपनी भूमिका एक लंबे समय तक निभाने के बाद एक समय जम्मू कश्मीर नेशनल पैंथर्स पार्टी के स्तून माने जाने वाले बलवंत सिंह मनकोटिया भारतीय जनता पार्टी में गए और शायद आशा और उम्मीद उनको ये रही होगी कि अब शायद उस रोल से निकलकर सत्ताधारी दल का हिस्सा बनने का मौका मिलेगा। इससे पहले भी जम्मू कश्मीर नेशनल पैंथर्स पार्टी दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार आठ तक सत्ताधारी दल रही, लेकिन उसमें भी बलवंत सिंह मनकोटिया को मौका नहीं मिला। और इस बार जब उनतीस विधायक जीते हैं भारतीय जनता पार्टी के, उसके बावजूद विपक्ष में बैठना पड़ रहा है। मेरे साथ बलवंत सिंह, पहले तो आपको बहुत बधाई।
धन्यवाद।
मुझे बताइए कि विपक्ष में आप जबरदस्त आक्रामक, मैंने सारा देखा है, आक्रामक रहते थे, आवाज गूंजती थी आपकी, पूरा पता चलता था कि विपक्ष में कुछ लोग बैठे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी में आए, चुनाव जीता और फिर विपक्ष।
हाँ, मुझे नहीं लगता, मुझे जो विपक्ष की जिम्मेदारी पहले भी मिली तो मुझे नहीं कभी लगा कि हम जो हमारे काम थे कहीं कोई ज़्यादा रुके हैं। हालांकि उस टाइम तो हमारे आ, सिर पे कोई बड़े नेता का, बड़े पार्टी का हाथ नहीं था, तब भी हम अपना काम अपने तरीके से करवा ही लेते थे। अब तो हमारे सिर पे हाथ है बड़े नेताओं का, प्रधानमंत्री अमित शाह जी, गडकरी जी, नड्डा जी, बड़े नेताओं का हाथ है, तो अब तो काम रुकने थोड़ी देंगे हम।
यानी आप कह रहे हैं काम रुकेंगे नहीं, मगर ये होता है ना मन में कि भाई एक लंबा समय हो गया विपक्ष में नारे लगाते हुए, विपक्ष में अपनी बात करते हुए और दमदार तरीके से बात करते हुए, और अब फिर आपको मौका मिल रहा है कि आपको अब केवल और केवल जम्मू संभाग की नुमाइंदगी नहीं करनी है, पूरे कश्मीर की नुमाइंदगी भी आप नहीं करनी, क्योंकि उनके वहां से भी पांच लोग ही विपक्ष में हैं, तो ज्यादा विपक्ष बड़ा जो है वो जम्मू संभाग का।
हाँ देखिए, आप अगर बेहतर तरीके से जो भी आपको रोल मिला है उसको ईमानदारी से परफॉर्म करते हो तो आप रिजल्ट दे सकते हो। तो चाहे वो सरकार में जाएं आप, चाहे अपोजिशन में रहें, तो ऐसा कोई मसला नहीं है। देखिए, अब विधायक हम यहाँ के हैं तो यहाँ पे मतलब काम जो होगा तो नेचुरली है कि वो हमारी जिम्मेदारी है और उस काम को किस तरीके से हमने लेना है, मंत्री को किस तरीके से मोटिवेट करना है, ब्यूरोक्रेट को किस तरीके से मोटिवेट करना है, खुद कहीं प्रेशर बनाने की ज़रूरत पड़ती है, कहीं गले लगाने की ज़रूरत है, तो वो टेक्निक हमारे पास पिछले बारह साल विधायक के तौर पे और पैंतीस साल से पॉलिटिकल कैरियर में वो टेक्निक हमारे पास है, वो हम काम करवा लेंगे। रही बात ये कुछ आपके मुकद्दर में क्या है, जो मुकद्दर में होता है उसको आप, जो होता है तो उसको कोई छीन नहीं सकता, जो नहीं होता है तो उसको कोई दे नहीं सकता है। तो इसलिए वैसे मैं आपको बताऊं, मुझे तो कभी लगा नहीं, मैं एमएलए बना हूँ, मैं तभी नहीं लगा मैं एमएलए हूँ, जब नहीं था तभी नहीं मुझे लगा मैं एमएलए नहीं हूँ। तो मेरे लिए कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता मैं एमएलए हूँ या नहीं हूँ, लेकिन लोगों का काम कराने का इंटरेस्ट है, शौक़ है। वो जब नहीं थे तब भी करवाते थे, अब थोड़ा सा एक जिम्मेदारी मिली है तो अब बतौर ज़िम्मेदार एक इस इलाके का एक वोटर, एक साथी होने के नाते वो तो जिम्मेदारी बाखूबी निभाई।
पार्टी ने क्या कहा कि आक्रामक रहिएगा या पार्टी ने ये कहा कि फिलहाल चलने दो सरकार?
नहीं, पार्टी की तरफ से है कि जो हमें पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन का रोल अदा करना है और हमारा मकसद नहीं है कि किसी को opposition for the sake of opposition करनी है। जहाँ सरकार ठीक है तो उसको सपोर्ट करेंगे, लेकिन सरकार जहाँ पे गलत करती है तो उसको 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 जो अपोजिशन का हमारा रोल है उसको निभा के हमने उसको सही दिशा निर्देश पे ले जाना है, सही डायरेक्शन पे ले जाना हमारी जिम्मेदारी है।
बलवंत जी, ये कहाँ तक सही है कि एक तरफ से बयालीस विधायक चुन के आते हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के और दूसरी तरफ से उनतीस विधायक चुन के आते हैं भारतीय जनता पार्टी के, और ये दो रीजन्स का मैंडेट है। घाटी का मैंडेट पूरे का पूरा नेशनल कॉन्फ्रेंस को है और जम्मू का मैंडेट मेजॉरिटी जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पास है। लेकिन उसके बाद कहा जाता है जी बीजेपी के साथ सरकार नहीं बनाई जा सकती, इनके साथ हमने सरकार नहीं बनानी है। क्या आपको लगता है कि जिन लोगों ने आपको वोट दिए है ये उनके साथ इंसाफ है कि जम्मू कश्मीर एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जहां दो भागों में बट के मैंडेट आता है और अगर एक भाग का की पार्टी कहे हमें आपके साथ नहीं मिलना तो दूसरे भाग का मैंडेट जो है उसे सरकार में कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलेगी? क्या ये किसी भी तरीके से सही है?
और देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पास्ट मतलब पचास साठ सत्तर साल अस्सी अस्सी वर्षों से कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको एक एक दिन में, एक घंटे में, एक साल में दुरुस्त नहीं किया जा सकता। तो आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से डिलिमिटेशन हुआ, जम्मू का एरिया, जम्मू का पॉपुलेशन, जम्मू का वोटर ज़्यादा होने के बावजूद भी हमारी सीटें अक्सर कम रखी जाती थी, ताकि इस तरीके का जो है, इस तरीके का जो प्लान जो है बनाया गया था कि जम्मू जो है चाहे वन साइड भी चला जाए लेकिन उसका मुख्यमंत्री नहीं बन सकता। लेकिन अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे मैंने कहा कि उनको एक दिन में, एक घंटे में आप नहीं हल कर सकते। स्टेप बाय स्टेप आपने देखा कि जब हमारे अभी डिलिमिटेशन हुआ, डिलिमिटेशन की टीम ने जो सर्वे किया, काम किया, वर्कआउट किया, तो उसमें सैंतीस से हम फोर्टी थ्री पे आए, लेकिन उनका भी ग्राफ बढ़ा और वो फोर्टी थ्री से फोर्टी चार उनकी बढ़ी और लगभग छः के करीब हमारी बढ़ी है। तो इसलिए आहिस्ता आहिस्ता जो है हमारा मकसद यह है कि कश्मीर के लोग भी हमारे हैं, वो कोई हिंदुस्तानी हैं, देश के नागरिक हैं, लेकिन जहां उनका जो हक बनता है उनको मिलना चाहिए। लेकिन जम्मू को नज़रअंदाज करके किसी को उसका हक दिया जाए तो वो गलत है। तो आने वाले समय में एक समय आ रहा है, एक टाइम आ रहा है कि जिसमें जिस खित्ते का, जिस एरिया का, जिन लोगों का जो हक बनता है वो मिलेगा। अब सत्तर साल का अगर आप घर के बाद एक कचरे का ढेर लगाओ तो उसको उठाने में भी दस, वो इतना स्ट्रांग पहाड़ बन जाता है। दिल्ली के अंदर पहाड़ देखा ना, वो पहाड़ जो कांग्रेस ने खड़ा किया था तो अभी सरकार हमारी उठा रही है, तो उसको कितने दिन से मिले, मिले चार साल से ट्रक लगे हैं, टिप्पर लगे हैं, मशीनें लगी हैं, उठाने में समय लगता है। तो इसलिए कुछ चीज़ें जो गलत हुई हैं उसको करेक्ट करने में समय लगेगा, लेकिन आने वाले समय में जिसका खासकर जम्मू का जो अधिकार बनता है उसको मिलेगा।
लेकिन क्या आपको लग रहा, मुझे बताइए, क्या आपको लग रहा है कि चीजें आहिस्ता आहिस्ता स्टेटहुड की ओर जा सकती हैं अगर आपके लोगों को लगा कि सरकार बनने के बावजूद उनकी नुमाइंदगी सरकार में नहीं है?
स्टेटहुड मतलब ओवरऑल स्टेटहुड की बात करें,
नहीं, मैं बात कर रहा हूं कि जम्मू संभाग के लोग, क्योंकि मैंने कारोबारी संगठनों से बात की, उन्होंने कहा कि अब समय आ चुका है कि हमको स्टेटहुड के लिए मांग करनी चाहिए। जब मैंने उनसे कारण पूछा तो उन्होंने कहा जी कारण ये है कि दो संभाग हैं, एक संभाग का मैंडेट जो अगर एक पॉलिटिकल पार्टी को मिल रहा है तो उसी संभाग का मुख्यमंत्री बनेगा, हमारा कोई उसमें रोल ही नहीं। तो अगर हम मान लीजिए कल हमारे संभाग का बड़ा मैंडेट आता है तो हमारा मुख्यमंत्री बनेगा, उनका नहीं बनेगा, तो ये हार्टबर्न दोनों तरफ रहेगा। तो इसको लेकर लोग ये कह रहे हैं कि क्या ये चीजें जिस तरीके से फ्रेगमेंटेशन और डिवीजन हुआ है, क्या ये आहिस्ता आहिस्ता दोनों संभागों में स्टेटहुड की मांग की तरफ तो नहीं?
देखिए, आपने देखा कि मेरा भी एक शुरू से जब मैं कॉलेज स्टूडेंट लाइफ में था तो मेरा अक्सर आप पूरा रिकॉर्ड देखेंगे तो मेरा एक शुरू से रहा है कि स्टेट होनी चाहिए, होनी चाहिए। और चूँकि अब मैंने देखा कि जहाँ जिस प्लेटफॉर्म पे हम ये मांग कर रहे हैं वहाँ चूँकि स्टेट बनाने के लिए आपको पार्लियामेंट के अंदर आपके पास मेजॉरिटी चाहिए, तो वो उस डिमांड को, उन लोगों की उम्मीदों को आप वो पे खरा नहीं उतर सकते और लोगों की उस डिमांड को आप तब तक फुलफिल नहीं कर सकते जब तक आपके पास पार्ले पार्लियामेंट के अंदर, तो हमारे पास अगर बड़ा जोर भी लगाते, दो मेंबर बना लेते, तो इससे ज़्यादा तो कोई स्कोप ही नहीं था।
मेजॉरिटी ना हो। हम्म।
पॉसिबल तो दो बनाना नहीं था, लेकिन बड़ी कोई हवा तूफान आंधी आ गई तो दो बनाएंगे, लेकिन आपको मेजॉरिटी चाहिए, 273 की मेजॉरिटी चाहिए। तो इसलिए हमने ये फैसला किया कि हम इस ऐसे संगठन के साथ जुड़ेंगे जिसमें हमारी जो पिछली एक डिमांड है, मेरी नहीं मेरे लोगों की डिमांड है। और मैंने 2017 में लगभग एक बहुत बड़ी रैली निकाली, उसका मैं, मैं भेजूंगा, आपने देखी भी होगी, बहुत बड़ी रैली थी जिसको सीधा सीधा स्टेट के नाम पे थी। तो चूंकि अब सरकार जो है हर पहलू पे विचार कर रही है, किस तरीके से आ, जो रिप्रेजेंटेशन जम्मू के लोगों को जो उनका अधिकार है, उनका जो पिछले सत्तर वर्षों से नज़रअंदाज हुए हैं, उनकी रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से असेंबली के अंदर, तो इस सारे मुद्दों के ऊपर विचार चल रहा है। और मुझे लगता है आने वाले समय में, चूँकि अब कोई भी चीज़ डेमोक्रेसी में हार्ड एंड फास्ट नहीं होती कि ये चीज़ हो गई और इसमें बदला नहीं जा सकता। डेमोक्रेसी का मतलब ये है कि आज एक सरकार बनी, कल दूसरी बनी, परसों तीसरी बनी, ताकि आज जो कानून है कल
अच्छा, नहीं, आ, आप कह रहे हैं आज एक सरकार बनी कल दूसरी बनी, तो दूसरी बन सकती है।
नहीं, वो तो, वो तो देखिए लोगों के ऊपर डिपेंड है, तो लोग कब कभी क्या,
नहीं, आप लोगों ने तो अपना वोट आपको दे दिया, अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड है कि आप इधर से उधर जाएंगे या कोई उधर से इधर आएंगे, कोई इसकी संभावना आपको नजर आ रही है?
देखिए समय के साथ कुछ भी हो सकता है, समय जब बदलता है।
नहीं, आपके होते हो तो कुछ भी हो सकता है। कर्नाटका में बड़ा कुछ हो गया, महाराष्ट्र में बड़ा कुछ हो गया। रात को जब सोए थे तो पता था कि कांग्रेस की सरकार है, जागे तो बीजेपी की थी। कर्नाटका में सोए तो कांग्रेस की सरकार, जागे तो बीजेपी की सरकार। कोई ऐसा तंत्र मंत्र यहाँ भी तो नहीं चलेगा।
नहीं नहीं, फिलहाल तो हम उसी सरकार को हम आशीर्वाद दे रहे हैं। बाकी रही लोगों की, जब लोगों की मतलब कल चुना हुआ नुमाइंदा चाहता है कि हम कुछ नया करना चाहते हैं, तो उनके मन में क्या बात आती है तो वो उनकी उनके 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 ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हमारी तरफ से फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं है। हम पूरे तरीके से डेमोक्रेटिक सिस्टम के ऊपर भरोसा करेंगे और हम चाहेंगे कि
चुनी हुई सरकार चले।
चुनी हुई सरकार ही चले, तो हम अपना पूरे तरीके से समर्थन करेंगे। बशर्ते कि वो मैंने जो पहले बात कही कि राष्ट्रवाद के साथ कोई समझौता नहीं होगा और दूसरा लोगों के के साथ जो कमिटमेंट किया है उनको पूरा करना होगा, उसके साथ कोई समझौता नहीं
कुछ लोग ये बात भी कह रहे हैं कि कांग्रेस जो कोलिशन से बाहर हुई है उसके पीछे भी आप लोग हैं। वो कहते हैं उन, आ, आप लोगों ने कोई, आप लोग इसलिए पीछे हैं, लोग कह रहे हैं कि जी इन्होंने कहा कांग्रेस साथ रहेगी तो फिर हम चलने नहीं देंगे, इनको बाहर निकालो तो फिर चलो।
देखिए, कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि राहुल गांधी जो बोलते हैं वो भारतीय जनता पार्टी के कहने से ही बोलते हैं। अब लोगों की ज़ुबान हम कैसे बंद करेंगे? <laughs> जब वो उल्टा सीधा बोलते हैं तो लोग हमें कहते हैं कि आपने उनको कहा था ये बोलने के लिए। तो लोग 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 कुछ भी कह सकते हैं, उनके मन में जो बात आती है इस लोकतांत्रिक सिस्टम के अंदर उनको कोई नहीं रोक सकता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
बलवंत जी, जब आप चुनाव, चुनावी मैदान में उतरे तो कहा ज़रूर गया कि बड़ा कांटे की टक्कर है, बहुत मुकाबला है, लेकिन जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा था तो साफ हो रहा था कि आप आठ दस हज़ार की लीड है। और मेरी उसके बाद जब आपसे बात भी हुई तो आपने भी कहा कि कोई, मुझे लग रहा है कि कंफर्टेबल विक्ट्री होनी चाहिए, लेकिन लोगों ने क्या किया है वो तो जिस दिन चुनावी नतीजे आएंगे पता चलेगा। मुझे ये बताइएगा कि कितना मुश्किल था चुनाव और क्या कुछ ऐसा इस चुनाव अभियान में था जो आपको लगा नहीं होना चाहिए था और कतई भी नहीं होना चाहिए?
देखिए, इस चुनाव में जो सबसे बड़ी चीज़ लोगों ने जो चीज़ देखी कि, और मैंने लोगों को कहा कि जब भी हम कोई स्टोरी पढ़ते हैं, कहानी देखते हैं, फिल्म देखते हैं और उसका एक, एक लास्ट में एक और निचोड़ निकालते हैं, उसका एक निचोड़ होता है कि भैया हमने इससे क्या सीखा, ठीक है ना।
हम्म।
तो इस इलेक्शन में मैं लोगों को ये कह रहा था कि इस इलेक्शन के रिजल्ट से लोगों को, लोग हमने क्या सीखा कि हमें हमेशा अपने बुज़ुर्गों की इज्जत करनी चाहिए, और जो आदमी अपने बुज़ुर्गों की इज्जत नहीं करता तो उसको, उसकी हालत शगड़ा पार्टी जैसी होती है, ठीक है ना।
हम्म।
तो उनको बड़ा, सबसे बड़ा डैमेज हुआ। और ऐसा ये मतलब ये एक, एक सिस्टम है, एक इस संसार का सिस्टम है कि मेरे दादाजी की, मेरे पिताजी ने मान सम्मान किया होगा, उनको, उनको, उनका सेवा की होगी तो मैं उनकी सेवा करूंगा, और मेरे पिताजी ने अपने, मतलब मैंने अपने पिताजी की की होगी तो मेरा बेटा मुझे देख रहा है, बेशक बोलता कि नहीं बोलता है, लेकिन जब मैं, आ, म, मेरी टांगें कमज़ोर होंगी तो बेटे को पता कि इन्हें मेरे दादा की क्या, किस तरीके से मान सम्मान किया है, किस तरीके से डिसऑनर किया है।
हम्म।
तो ये हम कहते हैं ना, पुण्य और पाप, स्वर्ग और नर्क कहीं नहीं है, यहीं पे है। और मैं आपको बताऊं, आपने सारी लीक, आपने सारी वो अपने अपने कैमरे में कैद किया कि प्रोफेसर भीम सिंह जी को किस तरीके से खून के आंसू रुलाया है जिन लोगों ने, उनको रिजल्ट मिला है, उनको ये रिजल्ट मिला है कि अपने बुजुर्गों की इज्जत कीजिए। आप जब भीम सिंह जी ताकतवर थे तो आप कभी उनके सामने आंख मिला के बात नहीं करते थे। जैसे जैसे भीम सिंह जी कमज़ोर होते गए तो आप उनके ऊपर चढ़ाई करना शुरू कर दिया, आपने पार्टी को टेक ओवर करना शुरू कर दिया, तो पार्टी आपको दे दी गई, फिर क्यों नहीं चली आपके पास, क्यों नहीं चला पाए पार्टी? तो आपका एक ही मंशूर था कि पार्टी को टेक ओवर करें और मेरे जैसे कार्यकर्ता नारे लगाते रहें और आप घर में बैठे पार्टी चलाओ ना। वो आपको फुल फ्लेज पार्टी मिली थी और पूरे तरीके से आप, आप आगे, मेरे, मेरे पीछे क्यों भागे आप? अगर आप, मैं, मैं भाई, लड़ाई तो किस चीज़ की होती है, ये, ये मकान है, दो भाइयों के बीच में है, को पिताजी ने ये मकान, दुकानें बनाई तो लड़ाई है कि आधी मुझे दो आधी मुझे दो। जब मैंने कहा कि भैया सारा मकान तुम्हारा, दुकान तुम्हारी, प्रॉपर्टी तुम्हारी, ले लो, तो उसके बाद लड़ाई खत्म हो गई ना, फिर मेरे पीछे भागने की क्या जरूरत थी? तो अगले का टारगेट आज भी देखो ना, मतलब किस तरीके के, मतलब, मतलब मीनिंगलेस चीज़ें हैं। आप अपना काम कीजिए। आज भी जा, जा रहे कि वहाँ जी उसने इस तरीके से वोट लिया जी, अपने वो अंडरवियर के ऊपर भी कमल लगाया, क्या यार, क्या मतलब लोग मजाक लेते हैं।
तो आप अगर मतलब आप उनका टारगेट कहीं लोगों की सेवा नहीं था, आप लोगों को थ्रेट्स आ गए थे आठ तारीख को, कोई गल नहीं दिख लगे आठ तारीख। भैया आप एमएलए बनना चाहते हो, लोगों की डेवलपमेंट, आप ये कहोगे आठ तारीख को हम आपकी सड़क का काम लगाएंगे, और लोगों को थ्रेट मार रहे थे कि देख लेंगे आठ तारीख को आपने हमें वोट नहीं डाला है।
लेकिन क्या
तो मैं ये कहना चाहूँगा कि वो आज जो जो सारा ये है, जिस तरीके से भीम सिंह जी को डिसऑनर किया गया, लोग चनैनी विधानसभा क्षेत्र के अंदर लोगों को, लोगों के दिल में भीम सिंह जी के लिए रिस्पेक्ट थी, है और रहेगी। भीम सिंह जी मेरे पॉलिटिकल गुरु थे, हैं और रहेंगे। और जब मैं भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में ज्वाइन किया था तो मैंने अपने भाषण में कहा था कि किसी को मेरी बात का हो सकता अच्छा ना लगे, लेकिन मैं पूरे पॉलिटिकल गुरु हैं और रहेंगे और हमारे लिए उनके दिल में इज्जत है। और मैं आपको ये बताऊं, ये मैं शायद किसी को नहीं बताया, और ये सत्ताईस दिन की जो मेरी कंपेन थी, मुझे कई बार लगता था कि भीम सिंह जी की आत्मा मेरे अंदर आ गई है और इतना जोश जो, जो मुझे दिया और उनका, उनको जिस तरीके से, जिस तरीके से खून के आंसू उनको रुलाया है, आज, आज उनको ऊपर से देख रहे हैं, वो आज कुछ नहीं कर सकते, लेकिन वोटर्स ने वो रिजल्ट दिया है।
लेकिन मन, मन, मन को
वोटर ने उनके साथ जो ज्यादती हुई थी उसका लोगों ने, वोटर्स ने इंसाफ, इंसाफ किया है।
मनकोटिया ये तो सारी चीज़ें होगी, लेकिन अब सबसे बड़ी आपके लिए परेशानी और दुविधा ये कि मैं इस इलाके में ऊपर भी गया हूँ। जब आप इस इलाके में अंदर घूमते हैं तो आपको विश्वास नहीं होता, क्योंकि आप शहर में जब होते हैं तो लोग कहते हैं जी प्रलय आने वाली है, बहुत तरक्की हो गई, दुनिया बहुत आगे चली गई। लेकिन जब मैं इन गांव देहातों में घूमता हूँ, खासतौर पर उधमपुर ज़िले के, तो पता ये चलता है कि दुनिया तो वहीं बैठी हुई है, हमें लग रहा है कि दुनिया बहुत आगे चली। गुर्बत है, प्रधानमंत्री आवास का बेनिफिट लोगों को मिलना चाहिए, नहीं मिला। सिलेंडर घर जाना चाहिए था, एक बार ही गया, दोबारा नहीं गया। उसके अलावा अन्य बड़ी सारी परेशानियां लोगों की हैं। अब आप कौन सा फॉर्मूला डिवाइस करेंगे जिससे जब हम साल के बाद या डेढ़ साल के बाद यहाँ आएँ और आपका रिपोर्ट कार्ड आपको दिखाएं और आपको कहें जी आपके यहाँ ये हुआ वो हुआ, तो आपको रिपोर्ट कार्ड देखने के बाद लगे कि नहीं वाकई मैंने कोई काम किया है। क्योंकि इससे पहले भी जितने भी विधायक रहते हैं, नेता रहते हैं, सबको अच्छा लगता है भाई हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी जाओ, हमारी तारीफ करो। तो जब तक तो हम कहते हैं बहुत अच्छा बहुत अच्छा, वो कह, वो भी कहते हैं बहुत बढ़िया लोग। जो ही हम आपकी हकीकत दिखाना शुरू करते हैं कि जनाब यहाँ काम नहीं हुआ, यहाँ काम नहीं हुआ, तो दे गालियाँ, जनाब आप इनको गालियाँ दे दो, अब ये ठीक लोग नहीं है। तो आपसे पूछना चाहता हूँ कि इन गरीबों के लिए, कमज़ोरों के लिए तकरीरें और नारों के अलावा और क्या क्या चीज़ें आपके मन में और कैसे करेंगे उसको?
देखिए, मैं रिपोर्ट कार्ड की बात जो आपने कही, तो मैं आपको कहूँ, जाते समय अब टिकरी का जो ईस्ट का एरिया है, यहाँ जहाँ से जहाँ पहले हमारी सभा हुई, जगानू का एरिया, वहाँ जाएंगे, वेस्ट के एरिया में जाएंगे, टाउन में जाएंगे, ठीक है, हम अपोजिशन के एक बतौर अपोजिशन के एमएलए रहे, लेकिन आप उनको पूछेंगे कि बलवंत सिंह मनकोटिया, मैंने एक बात कही कि काम करना एक बात है और काम को ऑनेस्टली करना। आप घर से प्लान करके जाओगे, बंदा आएगा तो उसको टालना है, टाल दो, क्या फ़र्क पड़ेगा।
हम्म,
आपने प्लान किया कि सुबह उठ के जो भी आएगा उसके लिए ट्राई करनी है, ये लोग समझते हैं सौ परसेंट काम कोई नहीं कर सकता, यहाँ से कोई विधायक बन जाएगा नहीं कर सकता, अपने बच्चों को आप सेटिस्फाई नहीं कर सकते।
हम्म, ठीक बात।
लेकिन जब आप ईमानदाराना कोशिश करते हैं, रिजल्ट भी आता है और उसमें रह भी जाता है, लोगों को बुरा नहीं लगता है कि भैया इसने अपने से पूरा ट्राई किया है। तो हम आखिरी मतलब सांस तक जो कहेंगे ना, आखिरी मतलब आखिरी मतलब मतलब पल तक हम कोशिश करते हैं कि इस काम को किसी ना किसी तरीके से किया जाए और मैक्सिमम एरिया, मैक्सिमम उसमें रिजल्ट भी आते हैं। और डेफिनेटली मैं कहूँगा कि आप साल डेढ़ साल बाद आइए, डेफिनेटली कि चेंज होगा। तो दूसरा ये है कि अगर वहाँ आज ईस्ट और वेस्ट जहाँ मेरा पुराना क्षेत्र रहा है, अगर मैंने नहीं किया होता तो आज लोग कहते यार अच्छा हुआ गंद गया, खलासी हुई। आप जाएंगे, आपको सिंगल कार्यकर्ता जो opposition for the sake of opposition करने वाला होगा तो बात अलग है, लेकिन आपको सिंगल आदमी नहीं मिलेगा जो कहेगा यार बलवंत सिंह मनकोटिया बंदा ठीक नहीं था, हमारे काम नहीं आया है। तो ज़रूरी नहीं है कि सड़क का काम ही इनका है, थाने में काम पड़ता है, हॉस्पिटल में काम करता है, ब्लड की ज़रूरत पड़ती है, पेशेंट हॉस्पिटल में डॉक्टर नहीं देख रहा है, इन सारी चीज़ों की जिम्मेदारी हमारी है।
यानी आप कह रहे हैं व्यवस्था बदलेंगे?
हाँ, बिल्कुल बदलेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुन लिया, बलवंत सिंह मनकोटिया का ये कहना है कि व्यवस्था बदलेंगे। देखना ये होगा कि उधमपुर की इन चार कॉन्स्टिट्यूएंसियों में भारतीय जनता पार्टी कितना विकास करवा पाती है। जी, कुछ और
व्यवस्था बदलेंगे नहीं, बदलना शुरू कर दिया। ये पहली बार इनको पूछ लो, आज तक कितनी बार वोट डाला है इन्होंने, आज तक वोट डालने के बाद विधायक कितनी बार शुक्रिया करने के लिए आए, पूछ लो इनको सभी को। पहली बार ये व्यवस्था बदलना शुरू कर दी है। मैंने 75%
आपको भी ये समझ आ गया है कि वोटर चतुर हो गया है, वो कहता है भैया ले जाते हो फिर आते नहीं, अब आप कहते हो नहीं हम आते रहेंगे।
नहीं, चतुर की बात नहीं है, ये मैंने मेरे, मेरे, आज इन्होंने बुलाया नहीं है, मैंने टाइम दिया। 75% एरिया मैं जब से,
लेकिन एक बात तो आप मानिए ना, मतलब मैं 20 साल से अलग अलग इलेक्शन कवर कर रहा हूँ, लेकिन जितना इस बार वोटर ने बड़े बड़े नेताओं को दौड़ाया है, कोई नेता किसी दूसरे नेता की कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके राजी नहीं कि भाई एक दिन के लिए आओ यार कैंपेन करें। वो कहता भाई भाई नहीं, नहीं मुझे अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी देखने दो। आपका भी बड़े से बड़ा नेता सब भाग रहे कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तो मानते हैं कि वोटर चतुर हो गया है।
बिल्कुल होना भी चाहिए, होना भी चाहिए। वोटर को बिल्कुल पूरा अपना दिमाग लगा के, अपने ठंडे दिमाग से सोच के ही वोट देना चाहिए। तो मैंने शुरू कर दिया और मैंने जिस दिन से इलेक्शन आया तो मैं बैठा नहीं हूँ। इलेक्शन के बाद चनैनी और वहाँ से बस 3-4 पंचायतें की, और सुबह से रात को 1-1:30 बजे ही घर पहुँचते हैं। तो पूरे तरीके से तो गाड़ी लगी है ना, गाना चल रहा है, वही कंपेन चल रही है। तो पहले चरण में हम हर एरिया में गए वोट मांगने, दूसरे चरण में हम जा रहे हैं लोगों का शुक्रिया करने, और तीसरे चरण में जाएंगे लोगों की डेवलपमेंट के लिए, हम उनके साथ मिलके हाथ बंटा के उसकी डेवलपमेंट, उस इलाके की तरक्की कैसे करवा सकते हैं, तीसरा चरण हमारा ये होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुन लिया बलवंत सिंह मनकोटिया का क्या कहना है। इनका साफ तौर पर ये कहना है कि पहले चरण, दूसरे चरण, तीसरे चरण का हमें इंतजार रहेगा।